चाहे दिल्ली हो, चाहे नोएडा हो, चाहे गाजियाबाद हो या फिर देश का कोई भी शहर हो, लेकिन इस वक्त हर कोई डरा हुआ है। इस वक्त हर किसी के मन में एक आतंक है, क्योंकि कहीं ना कहीं धीरे धीरे अब देश के हर शहरों में जो कुत्तों के काटने की वारदात है वो बढ़ती जा रही है, घटना धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। और इसीलिए आज टीवी नाइन ने एक बड़ी मुहिम छेड़ी है, बड़ी मुहिम ये मुद्दा बनाया है कि आखिरकार जब एक किसी मासूम को या किसी शख्स को अगर कोई कुत्ता काटता है, चाहे वो पालतू जानवर हो या फिर वो आवारा जानवर हो, अगर कुत्ता काटता है तो आखिरकार इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। और इसी बहस, बड़ी बहस पर आज हमारे साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये वो लोग हैं जिनके परिवार पर ये सब बीत चुकी है, ये वो लोग हैं जिनके परिवार में किसी ना किसी शख्स को, किसी ना किसी परिवार के सदस्य को कुत्ते ने काटा है। दूसरी तरफ हमारे पास वो लोग भी हैं जो कहीं ना कहीं कहते हैं कि हम जानवरों की जिम्मेदारी ले रहे हैं, हमने जानवरों को ढंग से ट्रेन किया है। मैं इससे पहले ये बहस शुरू करूं, मैं आपको बता दूं कि हम टीवी नाइन या फिर हमारा ये मकसद नहीं है कि हम किसी जानवर के विरोध में नहीं है, किसी के अगेंस्ट नहीं है, लेकिन हमारा सवाल उस कानून व्यवस्था पे है, उस व्यवस्था पर उठा रहे हैं कि आखिरकार अगर किसी कुत्ते को, अगर कोई कुत्ता किसी इंसान को काटता है, अगर इस तरह की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही है, तो आखिरकार इसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा। इस वक्त सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, इनके पास चलते हैं। हम इस वक्त ग्रेटर नोएडा की एक पॉश सोसाइटी में खड़े हैं। सबसे पहले आपसे जानती हूँ, आपका नाम क्या है?
मेरा सौदा चौहान।
यशोदा जी, सबसे पहले बताइए, आपके घर में किसको कुत्ते ने काटा? आपके साथ
मेरी मेरी पोती को कुत्ते ने काटा।
ये है ये पोती जी, इसको कुत्ते ने काटा।
हाँ, मेरी गोदी में है, वो मेरी पोती है।
कहाँ काटा? कहाँ काटा?
इसकी बाजू में काटा है और इसको कमर में काटा है तीन जगह, और उसको घसीट के ले गया।
जी, अच्छा,
तो इसके बाबा जी दौड़ के गए, इसके ऊपर गिरे, तब जाके बचा पाया बाबा जी ने इसके ने, उनके भी चोट लग गई।
आवारा कुत्ता था।
आवारा कुत्ता था।
कितने साल की है ये?
ये डेढ़ साल की।
जरा देखिए, डेढ़ साल की ये मासूम है जिसको आवारा कुत्तों ने नोचने की कोशिश की, काटने की कोशिश की। और देखिए निशान देखिए, बच्ची के हाथ में जरा निशान देखिए कि कैसे निशान पड़े हुए हैं देखिए।
इसका तो मांस निकल आया था बाहर पूरा, और पीठ में काटे हैं, उसमें दांत लगे हैं, इधर भी काटा है, इधर भी दांत, तीन दांत इस साइड हैं, इधर तो मांस निकल के आ गया था, और पीठ में तीन दांत पीठ में लगे थे इसको।
और जी। जी, कितने साल की बताया आपने?
डेढ़ साल की है।
सोचिए, डेढ़ साल की मासूम को आवारा कुत्तों ने नोच दिया, कितनी बुरी तरह से हाथ में, पीठ में कई जगह निशान दिखाया। और कुछ निशान ऐसे भी हैं जो मैं इस वक्त अपने दर्शकों को दिखा नहीं सकती। आपसे मैं जानना चाहूंगी, आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है आपके परिवार के किसी सदस्य के सामने? क्या है आपका नाम पहले बताइए।
साक्षी।
साक्षी, आपके परिवार के किसी सदस्य के सामने ऐसा हुआ है कुछ ऐसा कोई इंसिडेंट याद है आप बताइए।
जी। हम मार्केट गए हुए तो मार्केट से जब आते हैं तो गली में जब पैदल जब आते हैं तो मतलब कुत्ते पीछे भागते हैं काटने के लिए।
जी। जी। जी।
कई बार तो हम मतलब दौड़ के घर में अंदर आए हैं।
जी।
मेरे पाँच साल की बेटी है, मैं उसको नीचे खेलने नहीं भेजती हूँ।
जी।
अगर जाना है तो उसके साथ जाना पड़ेगा, वरना घर पे उसको अंदर बंद करके रखती हूँ।
जी, तो सोचिए कुत्तों का खौफ इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि अब जो पेरेंट्स हैं, जो माता पिता हैं, जो अभिभावक हैं, वो अपने बच्चों को अब सोसाइटी के बाहर, घर के बाहर नहीं जाने दे रहे, क्योंकि उनको डर है कहीं अगर वो घर से बाहर जाएंगे तो कहीं उनके बच्चों को कुत्ते ना काट ले या फिर उनके साथ कुछ ऐसा हादसा ना हो जाए जैसे अभी इस छोटी बच्ची के साथ हुआ। आपसे मैं जानना चाहूंगी कि आपके साथ भी कुछ ऐसा, आपके परिवार के किसी सदस्य के साथ ऐसा कुछ हुआ?
मेरे छोटे छोटे पोते पोती है, वो डर के मारे गली में निकलते नहीं हैं।
जी।
स्कूल जाते टू, टू, ट्यूशन जाते हैं, हम उनको अपने आप छोड़ के जाते हैं, डंडा हाथ में लेके जाना पड़ता है।
जी।
और नहीं तो कई बार दो बार हमला मेरे पोते पे करा, पाँच साल का।
अच्छा।
हाँ, वो तो मैं बाहर बैठी रहूँ, कई बार डंडा रखती हूँ अपने, हाँ, जब इतना डरते हैं थोड़ा बहुत।
जी। तो कैसे बचाया आपने जब हमला किया तो?
मैंने वहीं रखती हूँ, ऊपर डंडा लेके भागी हूँ, जब वो भागा और बच्चा उस इतनी दहशत हो गई उसके लिए, अब वो बाहर नहीं जाता अकेला।
जी। सोचिए छोटे छोटे जो बच्चे हैं, और ये वो हाल है जो सोसाइटी के रहने वाले बच्चे हैं। जब सोसाइटी में आप मौजूद हैं, छोटे छोटे बच्चों इतना ज़्यादा डर गए हैं कुत्तों की वजह से कि अब वो उन्होंने खेलना बंद कर दिया है, वो बाहर जाना बंद कर दिया है, घूमना बंद कर दिया है। और इस बीच में हमारे साथ कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो अपने घर में जिन्होंने पेट पाला हुआ है, जिन्होंने कुत्ते पाले हुए हैं। मैं बार बार ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि हम किसी जानवर के अगेंस्ट नहीं हैं, हम कुत्तों के अगेंस्ट नहीं हैं, लेकिन सवाल वही है कि आखिरकार जिम्मेदारी कौन लेगा। जी, मैं आपसे जानना चाहूँ, आपका क्या नाम है?
आर पी शर्मा।
आरपी जी, आपके पास कितने कुत्ते हैं?
मेरे पास तीन कुत्ते हैं।
तो क्या वो तीनों कुत्ते, आपको लगता है ऐसा कोई हादसा हुआ कि उन तीनों ने कभी किसी को काटा हो या?
बिल्कुल नहीं, पूरी गली में, पूरे सड़क पे नहीं हुआ है। असली बात समझनी चाहिए, कुत्ता ये प्रकृति का अंग है, ये भी प्राणी है, वो क्यों काटेगा?
जी। जी। जी।
आप इत, वो इतना लविंग है, इतना फेथफुल है, वो क्यों काटेगा?
जी।
उसकी वजह क्या है? या तो उसको खाना नहीं मिले, और या क्या बच्चे क्या करते हैं, हम माँ बाप लोग ये तो देखते नहीं है, बच्चे पहले तो शुरू छोटे छोटे खेलते हैं उनसे, जब वो थोड़े बड़े हो जाते हैं, कुत्ता तो ये समझता है कि मेरे से ऐसी खेलने हैं, वो खेलना भी चाहता है, ये समझते हैं काट रहे हैं, उनके डेले मारते हैं, उनके कुछ करते हैं।
जी। जी।
तो असली बात यह है कि हमको ये समझना पड़ेगा कि हमको इनका ध्यान रखना है, इनको आप हटा नहीं सकते हो, आपको हटाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये प्रकृति में एक पर्यावरण संतुलन बना के रखते हैं।
जी। लेकिन लेकिन कहीं ना कहीं ये भी तो माना गया है कि सुप्रीम कोर्ट का भी कहना है कि अब धीरे धीरे कुत्ते खतरा बनते जा रहे हैं सोसाइटी के लिए, सोसाइटी में रहने वाले लोगों के लिए।
और हाँ बोलिए बोलिए आप। देखिए, सुप्रीम कोर्ट तो क्या क्या कहता है उसको तो छोड़ दीजिए, सुप्रीम कोर्ट तो दिन में एक बात कहता है, रात को एक बात कहता है, वो सब छोड़ दीजिए, कोई खतरा नहीं बने हैं ये।
जाना चाहूंगी, अगर मान लीजिए जैसे ये बोल रहे हैं कि एक रूल्स हो, रेगुलेशंस हो, पता हो कि कितना इंजेक्शन लगा है, तो क्या आपको लगता है तब सेफ हो जाएगा आप, अगर आप ऐसी सोसाइटी में रहती हैं?
नहीं, अभी मैं ये कह रही हूँ, ये बच्ची है, इसको काटा है, अब इसको मैं क्या समझाऊं कि कौन से जानवर के पास तुम जाना, कौन से जानवर के पास नहीं जाना। चार साल का बच्चा है मेरा, उसके ऊपर दो बार अटैक किया, पोते के दो बार अटैक किया, वो ट्यूशन जा रहा है और पीछे से एकदम जाके उसकी पीठ पे चढ़ गया। तो उस बच्चे को मैं क्या बताती कि हाँ तुम करके जाओ, मैं तो हमेशा यही बता रही हूँ उसको कि कुत्तों से बच के चलो, लेकिन फिर भी पीछे
वो खेलने की कोशिश करते हैं आप ये मत सोचो वो काट नहीं।
लेकिन इसको बेटी नहीं, डेढ़ साल इस लड़की को तो काटा है, इसको तो काटा है, कुत्ते ने ही काटा है।
कर रहे हैं कि जानवर काटते हैं, हम इसको डिनाई बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, बट अगर उस गली के रहने वाले उस कुत्ते के बिहेवियर को वॉच तो कर रहे होंगे, वो एकाएक तो पागल नहीं हुआ होगा।
लेकिन एक बच्चा, छोटा सा बच्चा, डेढ़ साल का बच्चा कैसे वॉच कर सकता है?
नहीं, मैं ये कह रही हूँ, आप एक हफ्ते मेरी गली में डेली सुबह शाम आके और आप देखो, देखो कि आप समझदार हो, ये भी समझदार।
मारते हैं सभी हो तो।
सोचिए डेढ़ साल की बच्ची है, जब इसको काटा था तो इसको इंजेक्शन नहीं मिला था, जो तुरंत जो इंजेक्शन चाहिए होता है, जो इलाज चाहिए होता है, वो तुरंत नहीं मिला था। अब बताइए फिर क्या किया था आपने जब आपको जब जब पता चला कि इसको काट दिया, आपको इंजेक्शन नहीं मिले, तो क्या उस वक्त क्या क्या दिमाग में आया था?
दिमाग में तो यही आया, छोटी सी बच्ची है, अब इसका क्या होगा, क्या मतलब बचेगी नहीं बचेगी, इसकी ये कंडीशन थी। मैं शारदा में लेके गई, उन्होंने कहा पेमेंट से होगा। मैंने कहा पेमेंट से अभी आप लगाइए। बोले अगले दिन आपको जाना पड़ेगा, या आप जाइए ये कासना में जो हॉस्पिटल है वहाँ, वहाँ पता करिए। वहाँ भी मैं गई, इंजेक्शन लगवा के गई, खरीद के लगवा के एक इंजेक्शन इसको लगवा के गई। वहाँ उन्होंने मना कर दिया, बोले आपको दिल्ली जाना पड़ेगा सफदरगंज। दूसरे दिन मैं लेके इसको सफदरगंज गई, वहाँ जाके मैंने इसको इंजेक्शन लगवाया जाके।
तो कल ऐसे इंसिडेंट भी आ रहे हैं कि लोग लाते हैं कुत्ते और फिर कुछ टाइम बाद, एक साल बाद, दो साल बाद उन कुत्तों को आवारा छोड़ देते हैं, इस वजह से भी कहीं ना कहीं ये सब देखने को।
ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। उसको पहले खेलने के लिए ले आते हैं, बच्चों को खिलाते हैं, बच्चों का टॉय बन जाता है। उसके बाद जब बड़ा हो गया बोले अब जिम्मेदारी सड़क की, अब जिम्मेदारी औरों की।
लोग ब्रीड्स के पीछे भागते हैं।
ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, ये नहीं होना चाहिए।
हमारी गली में एक कुत्ता है, वो अच्छा अमेरिकन बुल्ली समझ के ले आए, वो स्ट्रीट dog निकला।
बेचारा इतना अच्छा
पहले तो उसको घर में अच्छे से रखे, तीन महीने के बच्चे को जब देखे कि वो स्ट्रीट dog है तो उसको भगा दिए। अब वो बच्चा परेशान है, वो पब्लिकली नहीं रह पा रहा है। अब हम लोग उसको तीन महीने से हम लोग उसका ख्याल रख रहे हैं। वो
की ज़रूरत है क्योंकि आप आपके घर में ऐसा हादसा हो चुका है, आप ये भुगत चुकी हैं।
हम तो ये चाहते हैं कि कहीं इनका अलग इंतजाम हो, जिसे धर्मपुन करना खिलाना वो कितना भी खिलाए उन्हें एक जगह बना बन जानी चाहिए कहीं भी इनके लिए, कुत्ते इनके लिए जहाँ उन्हें खाने को मिलेगा वो तो वहीं आएंगे, नहीं नहीं आएंगे नहीं तो जो कोई खिलाएगा कि गली में एक दो खिलाएंगे तो उनके दरवाजे आएंगे और बच्चे इनको खतरा हो जाता। सब तो खिलाने वाले नहीं होते भाई, कोई सौ में से बीस खिलाते होंगे, सब तो खिलाते नहीं है, लेकिन एक जगह ऐसी बन जाए इनके लिए, गाय के लिए उनके या किसी भी खिलाना पिलाना हो वो वहाँ खिला दें।
कितने सारे ऐसे लोग भी देखे जो लिफ्ट में जाते हैं या किसी भी जाते हैं, वो तैयार ही नहीं होते उस कुत्ते को कुत्ते को कि भाई हम कुत्ते को लिफ्ट में ही ले जाएंगे, हम कुत्ते को अगर पार्क में जा रहे हैं तो खुला छोड़ देंगे। तो कहीं ना कहीं आम जो लोग होते हैं उनको भी खतरा। आपको डर लगता है क्योंकि आपके घर में भी ऐसा हो चुका है, आपको और और, और ज़्यादा डर गई हैं अब आप?
मेरी तो ये डॉगी को देख के ही डर जाती है, मेरे तो तीनों पोते पोती डरते हैं बाहर निकलने में भी, और इसको तो जरा सा भी बाहर डर छुटाने के लिए मैं साथ लेके जाती हूँ इसको, और देखते ही रोने लगती है।
उनके घर में से जूते चप्पल कोई पड़ पाएगा वो वहाँ ही जाके पार्क में देखो, वह वहाँ मिलेंगे वह कटे पिटे सब।
इतनी आठ जोड़ी चप्पल जूते मेरे घर से, अब किराएदार रह रहे हैं, गेट खोल दिया लेके भाग जाती।
ऑफिस को जा रहे हैं।
एक बात बताइए, आपके तो बच्चों को, आपके बच्चों के साथ ये हादसा हुआ है, इसलिए मुझे इतनी छोटी सी बच्ची, डेढ़ साल की बच्ची, सोची कि आप बीती होगी उस वक्त। अगर कोई जानवर आपको दिखता है जिसमें उसने मास्क पहना हुआ है, उसको बांधा हुआ है, उसका मुंह बांधा हुआ है, तो आपको लगता है कि आप सेफ रहेंगे, आप आप उसके पास से निकल निकल के जा सकते हैं?
नहीं।